आप सभी को मेरी नमस्ते और जय हिंद। मेरा नाम ABHAS SAINI है और Verbal Maths By Abhas Saini में आप सभी का स्वागत है। तो आज हमारे साथ AKSHAY RANJAN SUPER100 से, और इनको जो पोस्ट मिली है वो मिली है टीए सीबीडीटी।
सीबीडीटी।
हाँ, तो मुझे ऐसा लगा कि आपके सामने जितनी ज़्यादा हो सके STRUGGLE STORY आपके सामने प्रस्तुत की जाए। तो अक्षय मेरे से मिलने आए थे मिठाई लेकर, तो हमने सोचा कि थोड़ी देर तो बात कर ही लेते हैं, ठीक है। <laughs> तो अक्षय बताइए आप अपने बारे में।
जी, मेरा नाम AKSHAY RANJAN है, मैं बिहार के बांका डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ।
बिहार से बांका, ओके,
जी। और अ, मेरी elementary education English medium school से हुई थी, up to class eight, and then मैं गवर्नमेंट स्कूल में गया। इंटरमीडिएट, टेंथ और इंटरमीडिएट मेरी बिहार बोर्ड से हुई है और ग्रेजुएशन मैंने भागलपुर यूनिवर्सिटी से किया है।
भागलपुर, थोड़ा तेज बोलना, ठीक है।
जी हाँ।
तो आ, उसके बाद आपने जैसे ग्रेजुएशन कर ली, ग्रेजुएशन भागलपुर यूनिवर्सिटी, उसके बाद एसएससी की जर्नी में कैसे आए?
जी।
अभी ऑलरेडी कार्यरत हैं, MTS में है, कृषि भवन।
MTS में। मैं जी हाँ।
हाँ,
और ग्रेजुएशन के समय तक अ, मैंने डिसाइड कर लिया था कि मुझे एसएससी ही करना है।
ठीक है,
तो मैंने फर्स्ट अटैम्प्ट दिया था 2019 CGL, लेकिन अ, उस समय तक मेरी प्रिपरेशन जो है वो काफ़ी डल थी।
ओके, ठीक है।
मतलब ऐसी स्थिति थी कि मुझे मैथ्स के मॉक देने में डर लगता था। और हालाँकि मैंने उसमें एग्ज़ाम सारे क्वालिफाई कर लिए थे, डीवी में भी गया हुआ था, बट मेरे अ, ये नहीं आए, फाइनल फाइनल रिजल्ट नहीं आए।
मार्क्स हाँ,
इंग्लिश में अच्छे मार्क्स थे, मैं मैथ्स में मेरे काफ़ी गंदे मार्क्स थे उसमें। आई थिंक मेरे रॉ ही आई थिंक 94 या समथिंग आए हुए थे 200 में से।
दोस्तों में से बहुत कम मार्क्स है। अच्छा,
हालाँकि मेरी वो टफ सीट पड़ी थी तो इंक्रीज होकर 154 पॉइंट समथिंग हो गए थे।
हाँ,
बट फिर
पंद्रह नवंबर की थी आपकी,
16 की।
सोलह नवंबर वालों के भी बड़े थे। हाँ, पंद्रह सबसे टफेस्ट थी, सोलह अठारह नहीं पड़ी।
हाँ। नहीं।
तो उसके बाद फिर किस हिसाब से, मतलब ये तो एक तरीके से देखो, एक होता है कि नॉन सीरियस अटेम्प्ट, कुछ मैक्सिमम बच्चों के कुछ नॉन सीरियस अटेम्प्ट होते हैं, कुछ सीरियस होते हैं।
हम्म। उसको वही कर सकते हैं जब आपको मॉक्स देने में डर लग रहे हैं और आपके आप प्रैक्टिस भी, जब मैं अभी एनालिसिस करता हूँ तो मुझे लगता है कि शायद मैंने प्रैक्टिस भी उतने ढंग से नहीं की थी।
हाँ हाँ
मतलब एक ऐसे ही नहीं मज़े मज़े में दे रहे हैं, बस डिसाइड कर लिया कि हाँ देना है, लेकिन उसके लिए क्या करना है नहीं करना है उसके बारे में कुछ नहीं सोचा है, अनप्लान्ड तरीके से।
हाँ हाँ, हम्म हम्म।
तो वो था मेरा।
तो फिर उसके बाद कैसे
CGL 20 में फिर मैंने MTS मेरे नाइनटीन का है, मैंने 21 में ज्वाइन किया।
MTS कब लगे थे आप? अभी ज्वाइन ट्वेंटी वन में ज्वाइन किया, उस टाइम पे MTS क्लियर हो गया था।
जी हाँ। हाँ, MTS इसके 19 के बाद मैंने उस आई थिंक उसको पेपर दिया है।
अच्छा
एग्जैक्ट मुझे याद नहीं आ रहा, उसके क्लियर हो गए थे।
अच्छा, ओके।
और फिर मैंने ट्वेंटी में दिया, लेकिन आ, मैंने ट्वेंटी में भी मतलब मुझे लगा कि मैं मैथ्स खुद से कर लूँगा, क्योंकि मैंने ट्यूशन भी पढ़ाए हुए हैं।
ठीक है।
आई थिंक मैंने लगभग छः साल ट्यूशन पढ़ाए हुए हैं, चार साल भागलपुर और दो साल दिल्ली।
अच्छा। ओके।
<laughs> तो मुझे लगा कि नहीं कर लूँगा मैं, मैथ्स खुद से ही कर लूँगा।
हाँ।
तो मैं कर रहा था, लेकिन दिक्कत क्या होती है ना कि आपको लगता है क्वेश्चन हो जा रहे हैं, बट एग्ज़ाम में आपको किस तरीके से करना है शायद वो चीज़ मुझे डिसएडवांटेज दे रही थी। क्योंकि जो आ, मुझे लगता है कि मेरे जब मैं मॉक भी देता था तो मेरे अटैम्प्ट उतने बेहतर नहीं हो पाते थे। और उसका सबसे बड़ा रीज़न था कि कई बार जो है आप बहुत ज़्यादा बेसिक से करने लगते हैं चीज़ों को, और वो चीज़ मुझे डिसएडवांटेज देती थी।
हम्म।
फिर मैंने उसमें सी जी एल ट्वेंटी दिया और एक आ, मैंने उस चीज़ को ऑब्जर्व किया कि उस समय कई सारे टीचर्स यूट्यूब पर, खासकर मैं यूट्यूब पर वीडियो देखता था उस समय, तो कई सारे टीचर्स ना वैल्यू पुटिंग और इन सब चीज़ों का यूज़ करते थे।
हम्म।
और मुझे अभी भी याद है कि आ, जब मैं मैथ्स का मेंस दे रहा था, उसमें ट्रिग्नोमेट्री के कई सारे क्वेश्चंस थे, जिसमें मैंने वही सारी वैल्यू पुटिंग वाली कर कर रखी थी, आ, करके ट्राई कर रहा था, और मेरे बहुत ज़्यादा लगभग आधे घंटे मेरे बर्बाद हुए थे छः सात छः सात क्वेश्चन में, और उस समय ही मेरी हिम्मत टूट गई वहाँ पे।
सबसे बड़ा रीजन ये होता है। बीस के मेंस की बात कर रहा
बीस के मेंस की बात कर रहा हूँ।
हूँ। ये स्टोरी बहुत होगी है।
और और जैसे ही वो चीज़ ख़राब हुई, मुझे लग गया कि मेरा इस बार तो गया। मतलब इतनी बुरी स्थिति थी कि मुझे लगा कि मैं इंग्लिश का देकर भी क्या करूँगा, बट मैंने दिया और इंग्लिश में ठीक ठाक नंबर आ गए थे, लेकिन मैथ्स से
मैथ्स में बीस में कितने बता रहे हो?
बीस में आई थिंक मेरे थे one hundred eleven point something.
एक सौ ग्यारह, बहुत ही कम। उसके बाद फिर क्या किया?
और उसके बाद फिर जो है आई थिंक आपका भी सेंटर पड़ा हुआ था,
हाँ वहाँ पे
मैं <laughs> दौड़ कर बाहर निकला, मैंने सोचा सर से बात करूँगा, और नहीं, तब तक आप निकल चुके थे।
मिल नहीं पाया।
और मैंने Telegram पर थोड़ा सा, चूँकि मैं कुछ ज़्यादा इमोशनल हो गया था, तो Telegram पर आपको मैसेज भी किया था, बाद में मैंने मैसेज डिलीट कर दिया और मैंने कहा कि मैं जिस दिन कोई भी पोस्ट लूँगा तभी सर से मिलूँगा।
हाँ हाँ। अच्छा।
और
ओके।
फिर जो है आपकी जो टीम से मैंने इंक्वायरी की पोस्ट आपके कोर्स के लॉन्च के बारे में, उन्होंने बताया था कि जल्द ही आने वाला है।
हाँ।
तो फिर जैसे ही अनाउंसमेंट हुई तो मैंने सेम डे, मुझे आई थिंक आपने शाम को अनाउंसमेंट की थी और मैंने रात को कोर्स ले लिया।
अच्छा। ओके।
और उस कोर्स से मैंने ये चीज़ सीखा कि एग्ज़ाम में आपको क्वेश्चन करने का अप्रोच वो आपका ट्रेडिशनल ठीक है, जब आपको कोई मेथड, एक जो यूनिक मेथड है वो अगर नहीं समझ में आ रहा है ट्रेडिशनल से जाइए, लेकिन कंप्लीटली आप ट्रेडिशनल से भी पर भी ये नहीं कर सकते, रिलाई नहीं कर सकते, और आप कंप्लीटली जो ट्रिक सो कॉल्ड ट्रिक करते हैं आप उस पर भी रिलाई नहीं कर सकते।
हम्म।
आपको दोनों का मिक्सचर लेके चलना होगा, क्योंकि आप, मैंने जैसे बताया ना कि वो वैल्यू पुटिंग वाला जो ये है, ये भी एक तरह से ट्रिक है, लेकिन मेरी क्या हालत हो गई आपके सामने है, बहुत मुश्किल होता है।
हम्म। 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 हाँ। सारे नहीं हो पाते, सारे नहीं हो पाते। हाँ।
तो आपको दोनों ही आनी चाहिए, और किस रेशियो में उस चीज़ को मिक्स करना है वो आप सीखेंगे मॉक से।
हम्म।
मेरी जर्नी में मॉक्स का बहुत बड़ा रोल रहा है।
बिल्कुल।
क्योंकि मुझे लगता है कि CGL 20 में, CGL 21 में मैंने लगभग 60 टू 70 मॉक्स लगाए थे।
हम्म। ओके।
और आपकी जो कोर्स मैंने ली उसमें मैंने सीखा कि मैं कहाँ गलती करता था, कौन से क्वेश्चन की अप्रोच मेरी कैसी थी, जिसकी वजह से जो है मेरे मार्क्स कम आ रहे थे या टाइम मुझे काफ़ी ज़्यादा लग रहा था।
हम्म।
मेन इशू मुझे टाइम का होता था,
अच्छा।
तो वो चीज़ मेरी दूर हुई। और फिर CGL 20 में, 21 में मेरे प्री में 47.5 नंबर थे।
मैथ्स में और टोटल कितने हैं?
मैथ्स में। टोटल मेरे 152 अप्रोक्स थे।
अच्छा, मेंस में?
मेंस में 177 मैथ्स में, और इंग्लिश में 175।
मैथ्स में? चलो वेरी गुड। तो अब आपको टीए मिल गई, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है।
टी मिल गई।
एक कितने टाइम से आप कर रहे हो चीज़ें? 2019 पहला अटैम्प्ट था, फिर आपने 20 20 में दिक्कत हो गई, 19 में दिक्कत पहले थी, और ज्वाइनिंग लेकिन आपने लेट करी उसके, जब आपने दे दिया उसके बाद ज्वाइनिंग हुई है ना, तो ऐसा तो कुछ नहीं है कि ज्वाइनिंग का कोई रोल रहा है इक्कीस वाले मेंस में।
उन्नीस, जी हाँ, बीस दिया। हाँ हाँ, नहीं, 21 वाले में थोड़ा सा था, क्योंकि 21 वाले में जो है मैं ज्वाइन कर चुका था, 21 जुलाई में मैंने ज्वाइन किया है, तो उसके बाद मेंस हुआ है तब।
अच्छा, तो फिर जॉब पे जाते जाते पढ़ रहे थे, वो चीज़ बताओ थोड़ा कि जैसे कोई, जैसे मान लो बहुत सारे बच्चे MTS लगे हुए हैं आप में से, तो वो MTS पे या कोई सी भी जॉब पे करते हुए किस हिसाब से अपने अपनी जो पोस्ट है उसको इम्प्रूव कर सकते हैं?
हाँ, इसके लिए सर आपको तो सबसे पहले देखना होगा कि आपके पास आपका शेड्यूल क्या है, आपको किस तरीके से टाइम मैनेज करना है। हमारे साथ कई सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि जिनकी एक ये रहती है कि टाइम कैसे मैनेज करें, क्योंकि ऑब्वियसली आपकी साढ़े पाँच तक ऑफिस रहती है, लेकिन अगर आप सीनियर ऑफिसर के पास पोस्टेड हो तो लेट होते हैं कई बार।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अब आप कहीं कोई कहते हैं कि घर जाता हूँ फिर खाना हो ये वो, तो कई कई टाइम लग जाता है। तो मेरा कहना है कि देखिए ये एक्सक्यूज़ेज़ आपको कोई सुनने वाला नहीं है।
बिल्कुल।
आपको अगर निकालना है तो निकालना है, आप टाइम कैसे मैनेज करना है ये आप पर है।
हाँ।
आज कोई आपको सांत्वना दे देगा, लेकिन कल को अगर आपका नहीं होगा तो फिर वही कहेगा कि यार इसने नहीं किया।
हम्म।
तो मैं जैसे ही ऑफिस में छुट्टी होती थी, मैं जैसे ही जाता था तो सबसे पहले मैं मॉक देता था, ऑल बोर्ड या टेक्स्ट बुक दोनों में से किसी एक की।
हम्म।
देन फिर आपकी क्लासेस लगभग उसमें 2 से ढाई घंटे चलती, इक्कीस वाली तो थोड़ी लंबी चलती थी।
हम्म। हाँ।
तो वो क्लासेस देखने के बाद देन फिर मैं सोता था और सुबह उठकर थोड़ी सी जो है अपनी जीके और इंग्लिश वगैरह, और इंग्लिश के लिए फिर मैं जो है पेपर पढ़ता था, वो मैं काफ़ी लंबे समय से कर रहा हूँ। और पेपर वगैरह वो तो खैर अपने ऑफिस आवर में ही करता था।
Okay, great.
और बाकी जो प्रैक्टिस होती थी वो फिर मैं ऑफिस आवर में कर लेता था, क्योंकि थोड़ा थोड़ा टाइम मिलता है उसमें।
हम्म।
तो मैथ्स का तो आपको अगर 10 मिनट भी टाइम है 10 क्वेश्चन आप कर सकते हैं, तो उस हिसाब से जहाँ भी टाइम मिलता था फिर मैं कर लेता था।
बिल्कुल। अच्छा, तो मैं यही बोलना चाहूँगा, आउटपुट यही है कि आपको मॉक जरूर देना है भाई, ठीक है। अगर आप किसी भी पोस्ट पर हो ना, मॉक जरूर दे दो, उससे आपको ये पता चलता रहेगा कि आपकी क्या कमी है। मॉक ही आप एक तरीके से आपको रास्ता दिखाता है कि हम यहाँ पर वीक हैं। बहुत सारे बच्चे मैंने देखे हैं ऐसे जो जिनको लगता है कि उन्हें तो बहुत अच्छी मैथ्स आती है या बहुत अच्छी ये टॉपिक आता है, रीजनिंग भी बहुत अच्छी आती है, इंग्लिश भी बहुत अच्छी आती है, लेकिन क्यों? क्योंकि वो ग्रुप वगैरह में आंसर कर देते हैं आसानी से।
हम्म, हम्म।
लेकिन जब आप टाइमर के साथ पेपर देते हो तो फिर आपका स्कोर नहीं आता। तो हाँ जी।
मैं इसमें एक चीज़ और ऐड करूँगा सर, क्योंकि शुरुआत में मैंने जैसे बताया कि मैंने ट्यूशन पढ़ाया है और मैं सीनियर सेक्शन को ही पढ़ाता था क्लास सिक्स टू टेन।
हम्म,
तो एक भ्रम आप कह सकते हैं ये भी था कि अरे जब मैं मैथ्स का टीचर हूँ, मैं मैथ्स पढ़ाता हूँ तो फिर मुझे क्या दिक्कत होगी। और I think C G L twenty मेरे डूबने का सबसे बड़ा रीज़न वही था। तो कई बार आपको एग्जाम के अप्रोच से देखना होता है और वो चीज़ आप सीखेंगे जब तक आप जब आप मॉक्स लगाएंगे। आप ठीक है, आपने दस क्वेश्चन के आंसर्स दे दिए Telegram ग्रुप पर, आप कहीं भी या कहीं भी जुड़े हो या कोई फ्रेंड है उसी पर, आपको वहाँ टाइम का पता नहीं चलता।
हम्म,
आप जब मॉक देते हो ना और वो एक प्रेशर रहता है, सबसे बड़ी बात होती है प्रेशर की। ट्वेंटी में प्रेशर भी एक बहुत बड़ा मेरा रोल था कि मैंने बीच एग्जाम में ही प्रेशर की वजह से ये कर दिया।
हम्म,
तो आप जब मॉक देते हो तो आपको समझ में आता है कि हाँ मुझे मॉक में अंडर प्रेशर किस तरीके से परफॉर्म किया जाता है, वो आपका एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा।
हम्म,
और मैं एक चीज़, मैं जितने भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने वाले हैं, ये बहुत सारे आपको लोग बताने वाले होंगे कि हाँ ये कर लो वो कर लो। मैं एक चीज़ बताऊंगा कि कुछ चीज़ें हैं जो कि नहीं करनी चाहिए। जैसे कई बार होता है कि आपको कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी होती है। कई बार आपको ऐसे मॉक्स भी आएंगे कि आपने दस क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन किए और आपको आंसर्स उतने ढंग से नहीं आ रहे हैं, आप लोग बीच में छोड़ देते हैं, वो कभी नहीं करना है।
छोड़ देता हूँ।
मेरे साथ मुझे लगता है कि दस से बारह मॉक में ऐसा हुआ होगा कि मुझे लगता लग रहा था कि नहीं अब छोड़ देते हैं, ये मॉक कुछ ज़्यादा ही है, लेकिन जब मैं उसको कंटिन्यू कर देता था तो मार्क्स लगभग दस पंद्रह नंबर का ही अंतर होता था, उससे ज़्यादा का अंतर नहीं होता था। तो ये चीज़ आपको बीच में कभी क्विट नहीं करना है, चाहे वो मॉक में कर रहे हो चाहे वो कहीं पर भी। दूसरी बात कि आप जो भी पढ़ते हो कोशिश कीजिए कि उसका नोट्स बनाएं, चाहे वो नोट टीचर से मिल जाए या खुद से बनाएं। मैं मेरी सबसे बड़ी गलती है कि मैंने आज तक कभी नोट्स नहीं बनाए, बनाया है तो बहुत बाद में जाकर ट्वेंटी वन में, पहले मैं कभी नोट्स नहीं बनाता था, और जिसकी वजह से जो है रिवीजन जो कि एक बहुत बड़ा पार्ट है आपके प्रिपरेशन का, उसमें मुझे नुकसान हुआ है।
हम्म, हम्म,
नोट्स वगैरह ज़रूर बनाएं और रेलिवेंट चीज़ें पढ़ें। कई बार कई बच्चे होते हैं कि जीके पर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, जबकि उसके बारे में कभी कोई श्योरिटी नहीं होती कि क्या आना है नहीं आना है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये सारी चीज़ें हैं।
इसलिए हम तो पहले ही मना कर देते हैं अपने बैच में कि ये चीज़ें पढ़नी है ये नहीं पढ़नी, साफ मना कर देते हैं। खैर, तो अब आपने जैसे अब टीए लग गए, बट आपका बाईस, आप ऑब्वियस सी बात है अब आप इंप्रूव करने की सोचेंगे, तो बाईस में क्या स्कोर रहा?
जी। थ्री हंड्रेड फोर,
तीन सौ चार। तो कंप्यूटर थर्टी टू।
थर्टी टू.
चलिए ऑल द best. हो सकता है कि इस बार बढ़िया मिल जाए।
उम्मीद है।
और हाँ मिल जाएगी उम्मीद, मिलनी चाहिए, ठीक है। बाकी मैं ज़्यादा बोलूँगा तो लोग बोलेंगे प्रेडिक्ट कर रहा है, ठीक है। <laughs> तो देखते हैं, मिल जानी चाहिए।
<laughs>
और कुछ आपको बताना हो, कुछ कुछ भी?
नहीं सर, अपने हिसाब से।
चलिए, सो uh, यही बात थी, AKSHAY RANJAN से बातचीत हुई। मेरा मोटो डिस्कशन का है, कोई इंटरव्यू का नहीं है। हमारे पास कोई सेट ऑफ क्वेश्चंस नहीं होते कि ये पूछ लिया, फिर ये पूछ लिया, फिर ये पूछ लिया, फिर ये पूछ लिया, फिर ये पूछ लिया, वरना फिर वो मोनोटोनस हो जाता है। आपने देखे होंगे बहुत सारे लोग वही पहला क्वेश्चन ये, फिर दूसरा क्वेश्चन ये, फिर तीसरा क्वेश्चन ये, और डिस्क्रिप्शन में भी बता देते हैं इतने से इतनी मिनट पे ये बात हुई है, इतने से इतने मिनट पे ये बात हुई है। लेकिन अगर यही चीज चाहिए आपको तो ये तो आपको पता ही है कि तैयारी कैसे करनी है, तो सबको ही पता होता है, ठीक है।
सबको पता है।
ये जो डिस्कशन होता है इनसे आपको छोटे-छोटे पॉइंट्स नोट करने होते हैं। अब जैसे मैं अगर बोलूं तो मेरे को अक्षय का एक तो वो वाला पॉइंट बहुत सही लगा कि बहुत सारे लोग ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं क्योंकि उनका टीचर, टीचर है, अपने बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे ही हैं कि भाई हम टीचर हैं तो हम तो मैथ्स कर लेंगे, ठीक है।
हाँ।
तो वो ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना कि भाई ठीक है आप टीचर हो लेकिन आप जब पेपर दे रहे हो वो पेपर डिफरेंट है, ठीक है। आपका कोई ये टीचर है तो टीचिंग का वो नहीं हो रहा एग्जाम। अगर कल को मैं भी बिना पढ़े देने जाऊंगा, बिना तैयारी के जाऊंगा, कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि आपने वो प्रैक्टिस करनी है और अपने आप को एक टाइम देना है कि भाई ये चीज, ये चीज, ये चीज। एक ये पॉइंट मेरे को बहुत बढ़िया लगा आपके उसमें। और दूसरा पॉइंट कि भाई MTS JOB के साथ साथ भी आपने थोड़ा किया उस टाइम पे मेंस का, वो बहुत बढ़िया लगा। और, और भी जो पॉइंट्स हैं, जो भी पॉइंट्स आपको अच्छे लगे वो कमेंट सेक्शन में बताना। तो थैंक यू सो मच और सेशन डिसमिस्ड, बाय बाय।